कर्मी के मोसम में खाना खाने का बिल्कुल भी मन नहीं होता, सिर्फ कुछ थंडा पिने का मन होता है, तब बनाते हैं ऐसा हेल्दी जूस कृष्ण सनेह कीचन हिंदी में मैस नेहा, आप सभी का स्वागत करती हूँ हिल्दी जूस बनाने के लिए हमने एक गाजर लिया है, एक बीट रूट लिया है, और एक एपल लिया है, गाजर और बीट रूट का हमने छिलका निकाल कर लिया है, अब इसे कट करके लेते हैं अब एक मिक्सी जार लेते है उसमें कटा हुआ बीटरूट डाल देते है कटा हुआ एपल डाल देते है और कटा हुआ गाजर डाल देते है इसके उपर डाल देते है आधे निम्बू का रस टेस्ट के अकोर्डिंग छोटा पाउच चममच काला नमक डाल देते हैं दो चममच शक्कर डाल देते हैं शक्कर की जगह आप खड़ी शक्कर भी डाल सकते हो या एक चममच शहेद भी डाल सकते हो इसमें एक कप पानी डाल देते है पाच्छे बरब के तुकडे डाल देते है इसे मिक्सी में बारिक पीस लेते है अब एक ग्लास लेते है मिक्सी में पीस हुआ जूस ग्लास में डाल देते है आप चाहो तो इस जूस को चन्नी से चान कर भी ले सकते हो गार्णिशिंग के लिए गाजर का एक कतरन लगा देते है उपर से आईस के क्यूब डाल देते है पीने के लिए तयार है न्यूट्रिशन से भरपूर हेल्दी जूस आपको ये रेसिपी पसंद आए तो कमेंट करके जरूर बताना हमारे चाइनल पर नए हो तो लाइक और सस्क्राइब करना भी भूलना मत हम फिर मिलेंगे ऐसी ही नई नई रेसिपी के साथ थैंक यू